आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी स्वीट्स लेके आई हूँ, जो हम ताज़ा नारियल से बनाएँगे और सेवई से बनाएँगे, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, बहुत डिलीशियस बनती है। एक बार अगर आप इसे बनाएँगे तो बार बार खाने की इच्छा होगी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी स्वीट्स बनती है, ये देखिए कितनी रसीली। तो आइए इसे बिना किसी देरी के बनाना शुरू करते हैं।
Hello friends, welcome to my kitchen. Teena kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
सबसे पहले हम लेंगे फ्रेश नारियल। ये देखिए, मैंने यहाँ ताज़ा नारियल लिया है। ताज़ा नारियल मैंने हाफ लिया है, एक पूरे नारियल का मैंने आधा नारियल ले लिया है। अब इसे हमें कद्दूकस करना है। नारियल को हम कद्दूकस कर लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ कद्दूकस कर लिया है नारियल को, आप देख सकते हैं। ये करीबन एक कप है, एक कप ताज़ा नारियल घिस कर लेना है हमें। यहाँ मैंने ली है सेवई वर्मिसिली, बिल्कुल बारीक वाली लेनी है। 250 ग्राम है ये वेट के हिसाब से। 250 ग्राम मैंने यहाँ सेवई ली है। इसे हमें अच्छे से तोड़ना है, बहुत ही ज़्यादा बारीक रहती है ये वर्मिसिली सेव। ये देखिए, अच्छे से हम इसे तोड़ लेंगे, इसे हमें अच्छे से तोड़ लेना है। ये देखिए कितने अच्छे से तोड़ लिया है। एक कढ़ाई लेंगे, इसमें हम थोड़ा सा देसी घी डालेंगे, आधा छोटी चम्मच। इसमें हमें डालना है बादाम, 10 से 12 बादाम, आप अपनी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। बादाम को हमें हल्का रोस्ट करना है, बादाम को हम रोस्ट करके बाहर निकाल लेंगे। अब इसी में मैंने यहाँ 2 चम्मच डाली है पंपकिन सीड्स। पंपकिन सीड्स को भी यहाँ रोस्ट करके हम बाहर निकाल लेते हैं। अब इसी कढ़ाई में 2 चम्मच देसी घी फिर से डालेंगे, 2 टेबलस्पून घी डाला है। घी मेल्ट हो गया है, इसमें हम डालेंगे सेवई। सेवई हम इसमें डाल देंगे। सेवई को डालने के बाद इसे हमें लो फ्लेम पर अच्छे से भूनना है, गोल्डन ब्राउन कलर आने पर। ये बिल्कुल पतली रहती है, इसलिए हमें लो फ्लेम पर भूनेंगे, जलेगी नहीं। अब इसी कढ़ाई में मैं दोबारा से डाल रही हूँ 2 टेबलस्पून देसी घी। 2 चम्मच घी मैंने यहाँ फिर से डाल लिया है। अब इसमें डालेंगे फ्रेश coconut. 1 कप जो ग्रेट करके हमने coconut रखा है वो भी हम घी में डाल लेंगे। घी में डालने के बाद coconut को हमें अच्छे से 3 से 4 मिनट के लिए अच्छे से भूनना है। हल्का सा कलर चेंज होने तक हमें coconut को भूनना है। ये देखिए coconut का कलर हल्का चेंज हो गए हैं, आप देख सकते हैं। मुझे यहाँ भूनते हुए 3 से 4 मिनट हो गए हैं। अब इसमें डालेंगे 2 टेबलस्पून फ्रेश मलाई, घर के दूध की मलाई है, 2 चम्मच डालेंगे हम भरकर और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मलाई मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे हम 1/4 कप मिल्क। दूध लेना है हमें, दूध हम 1/4 कप डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे 1/4 कप मिल्क पाउडर।
मिल्क पाउडर डालने के बाद अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसे थिक होने तक कुक करना है। ये देखिए काफ़ी थिक हो गया है, आप देख सकते हैं काफ़ी ड्राई भी लग रहा है। इसी स्टेज पर अब हमें इसमें डालना है आधा चम्मच जिंजर पाउडर, सौंठ का पाउडर डालना है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आधा चम्मच डालेंगे हम कार्डमम पाउडर, इलायची का पाउडर। दोनों डालने के बाद हमें अच्छे से इसमें मिक्स करना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें डालेंगे जो सेवई हमने भून के रखी है वो हम इसमें डाल देंगे, थोड़ी थोड़ी करके डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। सेवई को मिक्स करेंगे, साथ में हम इसमें थोड़ी सी डाल देते हैं पंपकिन सीड्स। दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स कर ली है मैंने यहाँ, आप देख सकते हैं पंपकिन सीड्स मैंने आधी डाली है, आधी मैंने गार्निशिंग के लिए रखी है। ये देखिए अच्छे से लो फ्लेम पर हमने मिक्स कर लिया है सभी चीज़ों को। सेवई भी अच्छे से इसमें मिक्स हो गई है। अब हम इसे नीचे उतार लेते हैं। दूसरे बर्तन में मैंने यहाँ चीनी डाल ली है, 200 ग्राम चीनी ली है, 70 एम एल इसमें पानी लेंगे। चीनी का एक तिहाई हमें पानी लेना है। पानी डालने के बाद हमें इसे मेल्ट करना है। चीनी को लो मीडियम फ्लेम पर मेल्ट कर लेंगे। थोड़ी सी मैं इसमें केसर भी ऐड कर रही हूँ, ये ऑप्शनल है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद चीनी को हम अच्छे से घोल लेंगे। ये देखिए चीनी उबल गई है, अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, इसमें एक भी चंक्स नहीं है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। कढ़ाई को मैंने यहाँ फिर से गैस पर रख लिया है। गैस की फ्लेम को मैंने लो किया है, लो फ्लेम पर रखना है। चाशनी सेवई में डाल दी है। इसे हमें तीन से चार मिनट कर तब तक कुक करना है जब तक कि ये थिक नहीं हो जाती, जमने की कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाती। ये देखिए तीन से चार मिनट के लिए मैंने यहाँ लो मीडियम फ्लेम पर अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं काफ़ी थिक हो गया है, ये जमने की कंसिस्टेंसी में आ गई है। एक ट्रे ली है मैंने, ट्रे को मैंने यहाँ घी से ग्रीस कर लिया है। अब सेवई को हम इसमें डाल देंगे। डालने के बाद हमें अच्छे से इसे फैलाना है, जमने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए अच्छे से मैंने यहाँ ट्रे में फैला लिए हैं। आप किसी थाली में, बर्तन में, किसी में भी जमा सकते हैं। ये देखिए रोस्ट किए हुए ड्राई फ्रूट्स भी हम इसमें डाल देंगे। बादाम को मैंने यहाँ लंबे लंबे कतर लिए हैं, काट लिए हैं। ये देखिए अच्छे से मैंने यहाँ डाल दिए हैं। अब इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, लेकिन हल्का ठंडा होने के बाद ये देखिए हल्का हल्का अभी भी गर्म है। गरम में हम इसमें निशान लगा देते हैं ताकि जो हम चिक्की निकालेंगे तो बहुत अच्छी निकलेगी, इसलिए हम हल्के गरम में निशान लगा लेंगे। ये देखिए चिक्की हमारी बनकर रेडी हो गई है, जो इतनी टेस्टी बनती है कि मुंह में घुल जाने वाली, बार-बार खाने की इच्छा होती है। इतनी टेस्टी बर्फ़ी बनती है, एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर कर लें न्यू मोर रेसिपीज के लिए। हम जल्द एक न्यू recipe के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।